विपक्ष तो लगातार सरकार पर केंद्रीय जांच एजेंसियों को अपने इशारों पर काम करवाने का आरोप लगाता ही आ रहा था, लेकिन अब Supreme Court ने भी इस बात को माना है कि जांच एजेंसियां सरकार के इशारे पर काम कर रही हैं, जिसको लेकर CJI ने CBI को आईना दिखाया है। क्या है पूरा मामला, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
हमने अक्सर देखा है कि किस तरह चुनावों के वक्त केंद्रीय जांच एजेंसियां काफी एक्टिव हो जाती है और विपक्ष के नेताओं पर अपना शिकंजा कसना शुरू कर देती है। विपक्ष लगातार मोदी सरकार पर केंद्रीय जांच एजेंसियों को अपने ATM की तरह इस्तेमाल करने का आरोप लगाता रहा है, लेकिन अब Supreme Court ने भी इस बात पर मुहर लगा दी है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यानी CJI N.V. Ramana ने CBI को खरी खरी सुनाई है और सरकार के इशारों पर काम बंद करने को कहा है। लोकतंत्र में जांच एजेंसियों की भूमिका और जिम्मेदारी विषय पर लेक्चर के दौरान चीफ जस्टिस ने कहा कि CBI ने अपनी क्रेडिबिलिटी को खो दी है। CBI को फिर से पब्लिक ट्रस्ट हासिल करने पर ध्यान देना चाहिए। अगर आपको फिर से क्रेडिबिलिटी हासिल करनी है तो सबसे पहले राजनेताओं से गठजोड़ को तोड़ना होगा और साख वापसी के लिए फिर से काम करना शुरू करना होगा। ब्रिटिश शासन में अब तक भारत में पुलिस सिस्टम में कैसे, कब और कितना बदलाव हुआ है, लेकिन समय बीतने के साथ साथ CBI जैसी जांच एजेंसियां सार्वजनिक निगरानी के दायरे में आ गई है। भ्रष्टाचार के आरोपों के कारण पुलिस की छवि को गहरा धक्का लगा है। अक्सर पुलिस अधिकारी हमारे पास याचिका लेकर आते हैं, ये शिकायत करने की आम चुनावों के बाद सरकार बदलने के बाद नई सरकारें उन्हें परेशान करती है। आपको याद रखना होगा कि जनप्रतिनिधि और सरकारें समय के साथ बदलती रहती है, जबकि आप स्थायी है। शासक बदलते हैं लेकिन प्रशासन और व्यवस्था स्थायी रहती है। वक्त के साथ पॉलिटिकल एग्जीक्यूटिव बदलते रहेंगे लेकिन आप परमानेंट है। CJI ने एजेंसियों को नसीहत देते हुए साफ कहा है कि सरकारें बदलती रहेंगी लेकिन एजेंसियां परमानेंट है। लोगों का भरोसा एजेंसियों के ऊपर से उठ गया है क्योंकि एजेंसियां अब सरकार की गुलाम बनती जा रही है। आपको बता दें कि हाल ही में केंद्रीय जांच एजेंसियों के गलत इस्तेमाल को रोकने के लिए कांग्रेस ने Supreme Court और हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। Maharashtra Congress ने Supreme Court और Bombay High Court से अपील की है कि वो बीजेपी की ओर से केंद्रीय जांच एजेंसियों का बेजा इस्तेमाल पर रोक लगाने के लिए स्वतः संज्ञान ले। db live ki report.